कि कि हलो दोस्तों आज हम बात करने जा रहें एं-C-L-H-E M-M ऑपरेटर के लिए मोस्ट इंपोटिन कोश्टेन है डीचल एंपितोर इंजन से प्रेटिस कोश्चन हमने लाया है जो क्या 62 कोश्चन का प्रेटिस कोश्चन होंगे पहला कोश्चन है सिलेंडर ब्लॉक प्रायतर बने होते हैं जो सिलेंडर ब्लॉक होते हैं वो किसके बने होते हैं आपको बताना है उत्राप्स नमबर एक ग्रे काश्ट आरेन के जो सिलेंडर ब्लॉक होते हैं वो ग्रे काश्ट आरेन के बने होते हैं दो नमबर कोश्चन है सिलेंडर के अंदर की सता को फिनिसिंग की जाती है सिलेंडर के अंदर की सता को किस माध्यम से फिनिसिंग की जाती है उसे क्या बोलते हैं उत्र आप्स नमरे हारनी हारनी के द्वारा फिनिसिंग की जाती है ती नमर क्वेशन है नेम लिखित में से कौन सा सिलेंडर ब्लॉग का भाग है आपको बताना है आफस्ष紅ád में दिये गए है कांट सिलिंडर भाग ब्लाग के भाग है उतर है आपसन नमर D उप्योग दो सबी सिलिंडर भी है पोर्ट भी है और पैसेज भी है यह तीनों चीज क्या है उप्योग है मतलब cylinder block के भागे हैं option number D जो है correct हो जाएगा चैनल number question है important question है अगर अभी तक ने आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके अपना अटेंडिस चिरूर लगा है aluminum alloy के cylinder block में liner लगे होते हैं aluminum alloy के cylinder में block में किसके liner लगे होते हैं आपको बताना है option number B, grey cast iron के, किसके लगे होते हैं createибо कार्यों option number B, जो है correct हो जाएगा 5 number question है, cylinder block के नीचले भाग में क्या लगा राता है cylinder block के नीचले भाग में क्या लगा राता है आपको बताना है उता है option number A और B, डी जो है oil, pin और sump लगे होते हैं option number D है correct हो जाएगा 6. QC sunshine combustion chamber बना होता है आपको बता ना combustion चेंबर जो है गो बना होता है सिलेंडर ब्लॉक में कहा बना होता है सिलेंडर ब्लॉक में option number A जो हो जाईगा correct हो जाएगा साथ number question है leakage को रोकने के लिए इता ये से सिलेंडरे स्टा से हैं के बीच की math लगाय जाता है वे इस युद गयों engraved जाएंगा पर इसे स्थिव भी इसलेंडर यो क्यों जाएंगा ज़स्ट नंबर रिये के लिए वैरियांटि रियुक्त भी उप्योगड होंता है ति यह के लेऄacement करता है आपको बताना है ओप्स नमबर कियों सब्सक्राइब नमबर वाल्ब मेकेनिज्म और स्पार्क प्लक यह तीनों पर डिपेंड करता है सिलेंडर हेट का डिजाइन तो आपस नमबर डी जो हो जाएगा सही हो जाएगा बाद मेकेनिकल में कौन परिवर्तित करता है उत्तर हो जाएगा ऑपस नमबर डी पिश्टन क्या करता है मेकेनिकल को convert करता है और यही नीचे crank shaft को push करता है दस नंबर question है fuel के जनने में जो press बनता है उसे crank shaft तक कौन पहुचाता है fuel को जनने पर जो press या power जो produce होता है crank shaft किसको transfer करता है यह आपको बताना है उतर है option number B piston किसको है piston ही नीचे move करता है 11 नंबर question है piston किल्रेंज का मान कितना होता है option number B होए 0.025 mm से 0.1 mm तक option number B जो है वो correct हो जाएगा piston किल्रेंज की मान कितना होता है option number B 0.025 mm से लेकर 0.1 mm तक 12 नंबर question है piston ring प्रायता बनी होती है जो piston ring है वो किसकी बनी होती है आपको बताना है उतर है alloy gray cast iron की किसकी बनी होती alloy gray cast iron की आपसा नंबर D जो है correct हो जाएगा ring किसकी बनी होती है alloy gray cast iron की चौदा नंबर question है piston ring कंबसन चेंबर में इधन बहने के लिए रास्ता होता है क्या piston ring को कंबसन चेंबर में इधन बहने के लिए रास्ता होता है उतर हो जाएगा option number B नहीं उसको नहीं बहती है rugged pin को किस नाम से भी जाना जाता है piston pin को किस नाम से भी जाना जाता है routing 구s. चंब आपसर नंबर जो सी और correct हो जाएगा ए और बी आपसर मबर जो सी है War32 finished pin के नाम से भी piston pin को जाना जाता है पंद्रे नमबर कोश्चन है पिश्टन को कनेक्टिंग रॉट से कौन जोड़ता है उतर है आप्स नमबर सी पिश्टन पीन कौन जोड़ता है पिश्टन पीन जोड़ता है पिश्टन पीन को किस पेकिरिया से हार्ड किया जाता है उतर है ऑप्स नमबर बी कौरेस हार्डनिंग के किस के दौरा क्रेसiantes हार्डनिंग के दौरा उसको किया जाता है सतर नमबर कोश्चन है कनेक्टिंग रोड बनाई जाती है जो कनेक्टिंग रोड होता है वो किसी बनाई जाती है आपको बताना है उतर है आपसे नमबर भी फोजार्ड इस्टिल की इसकी फोजार्ड इस्टिल की जो है वो कनेक्टिंग रोड बनाई जाती है अठारे नमबर कुश्चन है इंप्वर्टिन कुश्चन है का चैनल बन नहीं सास्क्राइब कर ले क्योंकि हम आपको part by part NCL की practice set ला रहा है ताकि आपको एक्जाम से पहले पहले सारे चीज का practice set आपको मिल सके connecting rod piston के कीस motion को crank shaft के कीस motion में बदलता है उत्तर है option number B रेखिये गयती को ब्रेखिये गयती में किसको रेखिये गयती को ब्रेखिये गयती में बदलता है connecting rod किसको जोडती है जो connecting rod है वो किसको जोडती है आपको बताना है उत्तरा option number D piston तथा crank shaft को जो connecting rod है वो piston तथा crank shaft को जोडती है option number D जो है correct हो जाएगा connecting rod का छोटा सीरा किस से जुड़ा रहता है जो connecting rod का छोटा सीरा है उससे किस से जुड़ा रहता है आपको बताना है उतरा option नमर भी piston pin से किस से जुड़ा रहता है piston pin से जुड़ा रहता है crank shaft बना होता है किस का बना होता है आपको बताना है जो crank shaft है किस का बना होता है फोजाड इस्टिल का जो क्रेंग साफ्ट है फोजाड इस्टिल का बना होता है 22 नमबर कोश्चन है क्रेंग साफ्ट पर किस प्रेकिरिया द्वारा मैन बेरिंग के जन्रल बनाय जाते हैं किसके द्वारा बना जाता हैं ग्रेंडिंग के द्वारा आपस नमबर यह जो है करेक क्रेंक साफ्ट का भाग है आपको बताना है 23 नमबर कोश्चन का क्रेंक साफ्ट का भाग है उतर है और अप्शन नमबर D, यह सभी क्रेंक पीन, बेब, और मैन, जनरल्स यह तीनों चीज़ जो है option number D है, यह सभी हो जाएगा क्रेंग साप्ट के भाग है 24 number question है क्रेंग साप्ट के पिछले सीरे पर क्या लगा होता है क्रेंग साप्ट के पिछले सीरे पर क्या लगा होता है आपको बताना है तो फ्राइविल लगा होता है क्रेंग साप्ट के पिछले सीरे पर क्या लगा होता है फ्राइविल के काम क्या होता है पावर को एब्जार्ब करता है अगर कहीं भी आप सकता होता पावर को डिलेवर भी करता है क्रेंग साप्ट के अगले सीरे पर क्या लगा होता है जो क्रेंग साप्ट है उसके अगले सीरे पर पिछले सीरे पर आपको पाता चल गया होगा कि फ्राइविल लगा होता है और अगले सीरे पर क्या लगा होता है आपको बताना है सब्सक्राइब करेक्ट हो जाएगा 26 नंबर कोश्चन उचित फ्राइवील और क्या लाब होते हैं जो फ्राइवील होता है उचित लाब आपको बताना है आपको बताना है उत्र क्षेख लोगजिया कशोख करें बसन देखियों आपसंद्व करें होता है यह सब फ्राइवील सब्सक्राइवील है 27 नंबर कोश्चन एंग वारेशनियंग प्राइवर। और क्या होता है आपको बताना है उतर है अप्स नंबर भी एक तीन दो एक तीन दो जो है यह त्री सिलेंडर का फारिंग और है अप्स नंबर भी है जो करेक्ट हो जाएगा बहुत इंपॉर्टेंट कोश्चन है दोस्तों चैनल पर नहें सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंक लिनियर इंजिन का फारिंग उड़र बताना है उत्तर है ऑप्स नंबर C हो जाएगा एग्र Geור B अपसाष्याइब और 12 42 भी आएसे इसा आप साथ फॉर्म में हयाद करिए 1342 और 1242 जो है फ्रसी लेंडर का फारिंग और होता है चाहिएों को फ्रैफिल可愛षन को बना होता है जो किस आपको बताना है मैं और ऊपन नमझी स्टीन का बना होता है छो फ्रैफिल होता है इस्ट्रिल का बना होता अम्हेशन muito क्वेक्षान है इंग दे опыт होटाना है उसे ऐसकी आफ़ी का दीघिन संख्या secondo और engine की बनावट पर ये दोनों पर diversion करता तू इंजन में port होते हैं आपको बताना है तो कहां पर होते हैं ये बताना है आपको उत्र है option ले भी सिलेंडर ब्लॉक में होते हैं जो port होते हैं सिलेंडर ब्लॉक में फोर इस्टोक में वाल में यह थे हैं यह अंदम्यूज नहूं क्रेंग साफ्ट कसा होता है जो क्रेंग साफ्ट है वो कसा होता है किसके द्वारा सिलेंडर ब्लॉक में क्रेंग साफ्ट किसे कसा होता है सिलेंडर ब्लॉक आप से नंबर 20 है जो करेक्ट हो जाएगा 35 नंबर कोशन वालब लगे होते हैं वालब कहां पर लगे होते हैं आपको सेंटर आपने पढ़ा होगा तो ट्यूदी सी पर लगा रहता है सेंडर फेड़ पर ओप्सन नमबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा 36 नमबर क्वेशन है वाटर जैकेट होते हैं वाटर जैकेट कहां पर होते हैं आपको बताना है उतर है ओप्सन नमबर ए सिलेंडर ब्लॉक में वाटर जैकेट कहां पर होते हैं सिलेंडर ब्लॉक में होते हैं कि सैटिस नमबर क्वेशन है रॉक साप्ट लगा होता है जो रॉक साप्ट है वो कहां पर लगा होता आपको बता ना उत्र आप्स नमबर ए सिलेंडर ब्लॉक के ऊपर जो रॉक साप्ट है सिलेंडर ब्लॉक के ऊपर लगा होता है अरतिस नमबर क्वेशन है पिश्टन की पर प्रिदि पर कितने रिंग लगे होते हैं उत्तर है ऑप्सन नमबर जो हो जाएगा आपका गो हो जाएगा तीन और पांच परिधी पिश्टन की परिधी पर कितने रिंग लगे होते हैं आपको बताना है पिश्टन की पीन पर कितने परिधी लगे होते हैं आपसन नमबर बी हो जाएगा तीन और पांच कितने लगे होते हैं तीन और पांच आपसन नमबर बी है जो करेक्ट हो पिश्टन के चलते चलने से पिश्टन के किस भाग का घर सड़ होता है पिश्टन के चलने से किस भाग का घर सड़ होता आपको बताना है उतर आप्शन नमबर ए इसकर्ट का किसका होता है इसकर्ट आप्शन नमबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा पिश्टन कितने प्रकार के ह होते हैं जो piston ring है हमेसा दो प्रकार्ख होते हैं एक piston all ring हो गया एक piston कि एक जो होता है उ और रिंद होता है क्रिंड होता जो compression ring होता है दो प्रकार OPS metre यह हो जाएगा correct हो जाएगा एक 40 NM question है दो यह लगा होता है आप रॉप्स नमबर एक प्रेल सापट पर जो लगा होता है लगए कहां पर लगा होता है भूछ जो ये सुर्सक्र पर लगा होता कैम साप्ट था केम साप्ट होते हैं जो क्रेंक में कुछे की रूंत वाल्व बताना है कि अकर बताना है बंब marks याओत नमर्ण शामांतर हो ठैक दीषिकर पर्ले नमें होते हैर उपर में भी आपका य६ साप्ट पर्लों होता है नीचे क्ताती है ऊसी की तृषिए परेलर क्या होता है फ्राइविल एक क्रेंग साफ्ट होता है जो कि वो मोमेंट करता है आटो मुवाइल इंजन में कौन सा वाल्ब प्रयोग होता है आटो मुवाइल की इंजन में कौन सा वाल्ब प्रयोग होता है आपको बताना है उदर आपसर नमर ए पोपट वाल्ब कौन सा होता है आपसर नमर ए जो है पोपट वाल्ब प्योग होता है आटो मुवाइल इंजन कितना होता है आपको बताना है उत्तर आपस नंबर भी दो एक कितना होता है दो एक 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 इस रेशियो होता है जिसमें दो एक रहता है इंजन को सक्ति प्रदान करता है जो इंजन है कहां पर पावर जनरेट करता है तो आपको पता होगा आपस नंबर सी पावर स्टोक में कह एक जोस इस्टोग यह क्या है सक्सन के चार प्रोसेस है जिसमें से पावर उत्पन होता है आपस नमबर सी वाले में सक्टी स्टोग जिसको पावर इस्टोग भी कहते हैं और एकस्पांशन स्टोग भी इसी को कहते हैं 46 नमबर कोशन है फ्राइविल का कार होता है जो फ्राइविल होता है उसका कार क्या होता है उर्जा जामा करना ये भी सही है उर्जा प्रदान करना ये भी चाहिए है इंजन को स्मूथ चलाना एमम सहाय करना ये भी सही आपस नमबर जो डी हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा 37 नमबर question है crank soft, cam soft से जोड़ता है crank soft जो है और cam soft से जोड़ता है तब दिये खे objective question में से आपको choose करना है क्या जोड़ता है timing chain जोड़ता है option number a ताइस नमबर question वालब खुलता है वालब खुलता है इसको बताना है आपको वालब खुलता है उत्तर है आपसन नमबर B रोकर आर्म से किस से खुलता है रोकर आर्म से उन्चास नमबर कोशन है एर क्लीप लगा होता है जो एर क्लीप है वो कहां पर लगा होता है आपको बताना है उत्तर पिश्टन पीन में कहां पर एर क्लीप लगा होता है पिश्टन पीन में लगा होता आपस नमबर A जो है correct हो जाएगा पच्चास नमबर question है एर क्लिप का कार क्या होता है जो एर क्लिप है उसका मुखे कार क्या होता है आपको बताना है उतर है आपस नमबर A पिश्टन को पकड़े रहना A भी सही है गजन पीन को पकड़े रहना ये भी सही है गजन पीन चाथा सिलेंडर सहीद को घरसर होने से बचाना ये भी सही है तो जो इसका answer हो जाएगा आपस नमबर D हो जाएगा B और C क्या हो जाएगा B और C पिश्टन गजन पीन को पकड़े रहना piston को पकड़े रहना ये गलत है option number जो A है गलत है गजन पीन को पकड़े रहना ये सही है और गजन पीन को cylinder सतय को घरसर से बचाना option number जो D हो जाएगा correct हो जाएगा B और C दोनों होंगे option number जो D है correct हो जाएगा ये नहीं होगा piston को नहीं पकड़ा रहेगा है तो उतर है पेट्रोल इंजन में किसमें होता है पेट्रोल इंजन में इस पार्क पला की उप्योग होता है निमलिखित में से किसे एयर फिल्टर लगा होता है जो एयर फिल्टर है किसे लगा होता है आपको बताना है उतर है आपसन नमर सी इन इन लेट मैनी फोल्ड से इन टेक मैनी फोल्ड से लगा होता है जो एर फिल्टर है इन टेक मैनी फोल्ड पर लगा होता है आपसा नमबर सी है जो करेक्ट हो जाएगा तिरपार नमबर कोश्चान फ्यूल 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 फ्य जो आयल फिल्टर होता है वो कार्य करता है आपको बताना है उत्र है ओप्स नमबर भी फ्यूल पंप के पहले फ्यूल पंप के पहले कार्य करता है वो नमबर कोश्चन है आयल फिल्टर कार्य करता है आयल फिल्टर कार्य करता है वो आपको बताना है उत्र ओप्स नमबर सी ल फ्यूल फिल्टर का कार होता है जो फ्यूल फिल्टर होता है उसका कार क्या होता है आपको बताना है पेट्रोल को साफ रखना ये भी सही है डीजल को साफ रखना ये भी सही है तो आपस नमबर जो डी हो जाएगा ए और भी ए और भी पेट्रोल को साफ रखना और डीजल को सा का सा वेरिंग किसका उप्योग होता है कि अगला क्वेशन है राकर आर्म किसकी सहाथा से कार्य करता है जो राकर आर्म है किसकी सहाथा से कार्य करता आपको बताना है उतर कैम साप्ट से आपस नमबर बी जो है उतर सही हो जाएगा कैम साप्ट से राकर आर्म किसकी सहाथा से क कांट लोकक है आर्म्र जो है रखर आर्म किसका प्रकार है आपको बताना है कोंसे स्रेडी में आता है उत्तर अपसिन अबरे प्रथम स्रेडी में आता है राकर आर्म्र कैसा होता है किसे आपको क्षाणा है किस नमबर दोफ रलोकक में किसम लोब लगे होते हैं तो लोब लगे होते हैं आप देखे होंगे ऐसे परकार के जो लोब लगे होते हैं उसको कैम लोब में कहां पर लगे होते हैं आपको बताना है उत्तर है आपस नमबर भी कैम साप्ट पर कहां पर लगे होते हैं जहां पर टाइमिंग वालब लगा होता कैम साप्ट से ही वो हमारे वालब ओपन क्लोज होते हैं फ्यूल पॉप को उर्जा मिलती है जो फ्यूल फॉम्प होता है उससे ऊर्जा कहां से मिलती है आपको बताना आपस्ण कितने का कोड बनाती है केम साप्ट क्रेंक साफ्ट से कितने का कोड बनाती है आपको बताना है विदियो को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद